हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल उड़ान परिवार चाणक्य क्लासेज में। मैं आशीष धीमान विश्वकर्मा आज आपके लिए रविन्द्रनाथ टैगोर की रचनाओं की ट्रिक लेके आया हूँ। प्लस महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर भी देखेंगे हम इसके, और ट्रिक बहुत बढ़िया होगी, शक्तिमान की जीएफ होगी। ट्रिक इस प्रकार है, ट्रिक इस प्रकार है हमारी गीता की विश हंगरी गार्ड का गोरा चित्र। पहले ट्रिक को समझ लेते हैं, बाद में एक्सप्लेन कर देंगे, ध्यान देंगे। देखो, शक्तिमान की जीएफ थी ना, पत्रकारिता करते जो गीता, उसकी विश है, इच्छा है कि जो हंगरी गार्ड है, भूखा गार्ड है, उसका एक गोरा चित्र, साफ सुथरा चित्र लिया जाए। ठीक है, चित्र लिया जाए, उनका पोस्टर लिया जाए। अब पहले ट्रिक को एक्सप्लेन करने से पहले अब थोड़ा सा इनके बारे के परिचय में जान लेते हैं ना। रविन्द्रनाथ टैगोर जी के परिचय इस प्रकार है। इनका जन्म कोलकाता, बंगाली थे, नाम तो आपने सुना ही होगा रविन्द्रनाथ टैगोर जी का। कलकत्ता में हुआ सात मई अट्ठारह सौ इकसठ को। पिता इनके देवेंद्र नाथ टैगोर या ठाकुर, या क्या लिखते थे, ठाकुर, तो नाम में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। माता शारदा देवी और मृत्यु सात अप्रैल उन्नीस सौ इकतालीस को हो जाती है। अब इनसे रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो देखेंगे आप। फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत व एशिया के प्रथम नोबेल विजेता कौन थे भाई? रविंद्रनाथ टैगोर। 1913 में इनको गीतांजलि के लिए नोबेल प्राइज मिला था। ठीक है, पहला क्वेश्चन क्लियर। दो देशों का राष्ट्रगान लिखने वाले व्यक्ति रविंद्रनाथ टैगोर। यह क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है कि भारत के साथ साथ रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा किस देश का राष्ट्रगान लिखा गया। तो ये वैसे बंगाली थे, बंगाल के कलकत्ता में जन्म हुआ, तो इनके द्वारा बांग्लादेश का राष्ट्रगान भी लिखा गया था। तो ठीक है, ये ध्यान रहेगा। दूसरा क्वेश्चन नेक्स्ट है हमारा, रविन्द्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि किसके द्वारा दी गई थी? तो महात्मा गांधी जी ने रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव कहा। ठीक है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी? तो जो गांधी जी को महात्मा लगता है ना आगे गांधी जी के, वो महात्मा कहा रविंद्रनाथ टैगोर ने। ठीक है, रविंद्रनाथ टैगोर ने गांधी जी को महात्मा की उपाधि दी और महात्मा गांधी ने रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि दी। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तैयार। नेक्स्ट की बात करते हैं हम, 1915 में ब्रिटिश सरकार द्वारा कौन सी उपाधि दी गई थी किसे? रविंद्रनाथ टैगोर को। वो कौन सी उपाधि थी? नाइटहुड की। किसने दी थी? राजा जॉर्ज पंचम द्वारा दी गई थी। किसके द्वारा? इंपॉर्टेंट है, राजा जॉर्ज पंचम द्वारा नाइटहुड की उपाधि किसे दी गई? रविंद्रनाथ टैगोर को दी गई थी। ठीक है, नेक्स्ट, रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा नाइटहुड की उपाधि क्यों त्याग दी गई या किस घटना से प्रभावित होकर नाइटहुड की उपाधि को त्याग दिया गया था? इन्होंने क्या किया, ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ बगावत करते हुए जलियांवाला बाग हत्याकांड के कारण अपनी उपाधि को त्याग दिया था। जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 अमृतसर पंजाब में हुआ था। इंपॉर्टेंट है, फैक्ट्स को ध्यान रखेंगे।
तो मेरे प्यारे साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना कब व किसके द्वारा की गई थी? तो विश्व भारती विश्वविद्यालय कलकत्ता में है, 1921 में रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा की गई थी। एक शब्द और ध्यान रखना है, शांति निकेतन का संबंध किससे है? शांति निकेतन का संबंध किससे है? तो शांति निकेतन का संबंध किससे था? रविंद्रनाथ टैगोर से। तो यहाँ तक क्वेश्चन आपको क्लियर होता है। नेक्स्ट बात करते हैं हम रचनाओं की ट्रिक की। अब ट्रिक को समझेंगे दोबारा से। देखो एक बार और पढ़ लेते हैं। ट्रिक क्या है हमारी? गीता की विश, शक्तिमान की गर्लफ्रेंड, हंगरी गार्ड का गोरा चित्र यानी कि पोस्टर। अब गीता से क्या ध्यान रखना है? गीतांजलि 1913 में, जिसके लिए इनको नोबेल पुरस्कार मिला है रविंद्रनाथ टैगोर जी को। नेक्स्ट, गीता से क्या रखना है, यानी कि ग से ध्यान रखना है गल्प कुछ और गीताली। तो गीतांजलि और गीताली ये तो रिलेट होती है आराम से, रविंद्रनाथ टैगोर की रचनाएं हैं। विष से ध्यान रखना है विसर्जन, विसर्जन में विष आ रहा है ना, तो विष विसर्जन। नेक्स्ट, हंगरी गार्ड, अब हंगरी से हंगरी स्टोन, ये भी रविंद्रनाथ टैगोर जी की रचना है। गार्ड से गार्डनर, हंगरी गार्ड का, का से काबुली वाला, ये भी रविंद्रनाथ टैगोर जी की रचना है। हंगरी गार्ड का चित्र, तो चित्रगंधा और चंडालिका, ये भी किसकी है? रविंद्रनाथ टैगोर जी की है। और पोस्ट से क्या रखना है? पोस्टर से ध्यान रखना है पोस्ट मास्टर, तो पोस्ट मास्टर किसकी रचना है? रविंद्रनाथ टैगोर जी की। तो ध्यान रहेगा आपको। यदि आपको हमारी ट्रिक्स अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके बताएं और शेयर कर दें। जो न्यू व्यूअर हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो का सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तब तक के लिए जय हिंद।